हेलो वेलकम बेक फ्रेंड्स आप देखरें मारा यूटूब चैनल ट्रेडिंग वोरियर्स दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जी एमारे इन्फरा का फंडामेंटल एनलेसिस करके बताऊंगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि दोस्तों अगर हम जी एमारे इन्फरा की बात करें तो यह बहुत अच्छा स्टोक है और बिल्कुल इसका आने वाला टार्गेट फ्राइज फिप्टी फोर रहेगा जैसे कि आप देख रहे कि इसमें बड़ा तेजी दिखाई दे रही है तो हम इसका एक महीने का वह देख करें जैसे कि हम अगर आपके त्रीक के से समझे रहे हैं कि इसने 28 रुपे से स्टार्ट करके 38 रुपे पर जा चुका है और इसका जो आने वाला टार्गेट अपकमिंग टार्गेट रहेगा वह रहेगा 54 रुपे चलो हुब इसकी फंडामेंटल है एनसे से करके देखते है कि इसमें आने वाला फिचर क्या रहेगा जैसे कि आप देख रहें कि यह मार इंफ्रास्ट्रक्चर लिम्टेड कंपनी जो इसने रिटरन दिया है वन मन्त का रिटरन 8.79 परसेंट और वन एर का रिटरन है 32.56 परसेंट और इसके कुल शेर ओल्डर है 3.9 लाक्स और जो इस यह वह आई है वेंचर लिम्टेडा एडिया गेनर इन एक ग्रूप यह एक ग्रूप की कंपनी है और आगे हम इसकी डिटेल के बारे में पता करें तो जैसे कि हम देख पार एक इस कंपनी का इंट्रेटी की वैलू का फिए अच्छी और इंट्री पॉइंट का टाइम भी काफी है अच्छा आप इसमें बिल्कुल डिटरन कमा सकते हैं अगर हम इसमें मिच्वल फंड की इन्वेस्टिंग के बात करें तो तो पीछले 6 वी इनवेस्ट में मिच्वल फंड की इन्करेजिंग है मिच्वल फंड ने इसमें काफी इन्वेस्ट किया है और यह जैसे कि आप देखरें भी सितम्बर को मिच्वल फंड की ओल्डिंग 0.48% थी और जून में 0.8% हो गया है तो यह इसके लिए काफी किस में 2.5 क्रोड की नेट इंकम जनरेट की है जोगी काफी अच्छी बात है आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपको काफी फाइदा मिलेगा नमस्कार दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल ट्रेडिंग और इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूले नमस्कार दोस्तों जयें हिंदी